हेलो वेल्कम टू एनदर व्लॉग आज समसे सोबे से पले शान है जूटे लोगों क्यों है जैसे यह देखो सोबा नौ बज़े गए थे अब फिर से जा रहे हैं तो यह हम के पास खाना कब खाओ गया के यह देखो खाना तक इनोंने नहीं खाया है तो भाई अगर किसी इनसान को विना अपर्टमेंट के आ जाता है और मना कर दिया जाता है तो भी वो अपना अपमान इसको समझ लेते हैं बलकि intentionally ऐसा कुछ भी नहीं होता है तो आज कल दुनिया की सोच पता नहीं कहा है तो यहाँ पे मैं कड़ी बना रही थी और अचानक से ही फोन आ गया डियम आफिस से तो इनको जाना पड़ा मैं सोची थी करम गरम खा लेंगे तो hello everyone आज जो है मेरा husband सोबा से बहुत जादा परिशान है क्योंकि जैसे यह इनका काम है अनुसी देते हैं यह तो पहले inspection के लिए जाते हैं इंडस्ट्री होती है यह चोटे-चोटे cold storage होते है तो उनके inspection के लिए यह जाते हैं और फिर सब कुछ ठीक-ठाक होने के बाद ही अनुसी दी जाती है जैसे कि आप लोग को पता ही होगा तो ऐसा था कि किसी ने इनकी शिकायत कर दी है और यहां पे वो आए हुए थे और without appointment के आए थे घर में और office timing जो है खत्म हो चुकी थी चार या साड़े-चार बज रही होगी और शायद से मेरे husband ने मना करवा दिया होगा कि मना नहीं करवाया था मिंस यह बोला था कि आप लोग कल आईएगा वहां पर मतलब office में आके मिलिएगा अभी office timing खत्म होगी और without आप किसी information के आ गए हैं तो मैं नहीं मिलूंगा तो बस इतनी सी चीज़ पर ही मतलब business man से यहां पर तो इतनी सी चीज़ पर ही उनको बुरा लग गया जैसे एक इंसान की tendency होती है ना कि हमें सम्मान मिले आगे से जैसे उनको घर में नहीं बुलाया गया मना करवा दिया गया तो उनके सम्मान को ठेज पहुच गई तो मतलब बिना मतलब के issue बना लिया उन्होंने और DM office में जाकर के DM याने के यहां पर collector होते हैं किसी दुर्वयवार वो घर में नहीं करते हैं तो बाहर क्या करेंगे तो इस टाइप से मतलब NOC नहीं दे रहे हैं उसी का बदला मतलब लोग का आप tendency देखिए बदला लेने की कि इन्होंने NOC के लिए हमें मना कर दिया तो हम किस टाइप से चालवाजी करके NOC ले ले डियम तक बात पहुचा दे फिर डियम ने बुलाया है इनको तो सुबा भी यह गए हुए थे फिर शायद से दिन में भी अभी हां मतलब दिन में भी डियम के पास ही गए हुएं तो वो लोग वहां पे 40 लोग पहुचे हुए हैं मतलब पहुचे हुए थे ऐसे husband म मतलब कि आपकी वो अनुमती मिल गई है इसमें not objection certificate आपको no objection certificate आपको मिल गया आपको कोई objection नहीं मतलब कि अधिकाली कोई objection नहीं है जब गड़बाड होगी तो अपनी कलम फसाद तो कोई नहीं करेगा सीधे इनकी जॉब पर आएगी और इतनी सी बात को उनने बात का बतं जंगण बना दिया है इन्होंने साड़े बिदावड इन्फोन किये बिना लोग आ गए थे गर पे मना करवा दिया तो यह उन्होंने अपना अपमान समझ लिया तो यह कहां तक सही है इसलिए आज हम लोग बहुत जादा परिशान है अपना रोज चाउमीन खानी होती है यहां पास में हासरे हो क्या कर रहे हो एक पास में रेस्ट्रेंट बढ़ दिया है और टीपू कौन से क्वाली आइस क्रीम खाएगा मिटा वो आइस क्रीम नूडल्स और टीपू आपको तो नाम भी पता है कल गया था टीपू और लिउडल को खाना चालू कर लिया था अच्छा और तुम मेरा मोबैल खोल लेते हो मैंने सुनत मेरा कोड तुम डाल देते हो यह बच्चा मेरे फोन का जो है जान गया है कोड और यह खोल लेता है मतलब उसको अनलॉक कर लेता है और बाकी टीपू तुमको पड़ाई वड़ाई तो करते नियो तुम बाकी कोड तो तुम्हें आता है वाओ पार्सल आ गया है टीपू बहुत जोड़ से भूख लग रही थी जो मुझे जिसका दबब के साथ सुनील भीया ले आए हैं यह आ गई टीपू की चाउमीन बन्ट चिली गार्लिक चाउमीन टीपू की आ गई है टीपू अब तुम कैसे खाओगे भीया भी टेस्ट कर रहे हैं कल इनके लिए मैं पैक करा के लाई थी पर सुबार टीपू खा गया अब अपना चाउमीन खाओ और यहां बनाने लग गई हूँ मैं चाए क्योंकि हस्बन आ गए थे डियम आफिस गए थे फिर इंस्पेक्शन के लिए एक गाओं में भी जाना था तो यह हमारी चाए बन कर आ गई है और बस मैं इनको चाए दे रही हूँ और यहां मैं तयारी कर रही हूँ शाम की पूजा की यह मैंने प्रसाद बना लिया है माता रानी के लिए यह आज मैंने हलवे का प्रसाद मैं बना रही हूँ और यहां पे दिया और यह रख लिया है मैंने धोकर और अब मैं शाम की पूजा कर रही हूँ रात के टाइम की म अगले व्लॉग में जब तक के लिए बाव आए प्लीज लाइक शेयर एंड डू सब्सक्राइब